भूतो का गड कहलाता है राजिस्थान का ये काम शाम धनने के बाद हो जाती है लोगों की आवजाही बंद अलवर राजिस्थान के जैपुर जिले से करीब 80 किलोमेटर दूर अलवर जिले में स्थित भानगड का किला लोगों के लिए हमेशा से कोतु हलका विश्य रहा है इस किले से कुछ किलोमेटर की दूरी पर ही सरिस्का नैशनल पाक स्थित है किले में कई मंदिर भी हैं जिसमें भगवान सोमेश्वर, गोपिनात, मंगला देवी और केशव राव के मंदिर प्रमुख मंदिर है इन मंदिरों की दिवारों और खंबो पर की गई नकाकशी से अंदाजा लगाया जा सकता है ये समूचा किला कितना खूपसूरत और भव्वे रहा होगा भारती पूरा तत्वी विभाग द्वारा खुदाई से इस बात के परियाप्त सबूत मिले हैं कि ये शहर एक प्राचीन एतिहासिक स्थल है फिलहाल इस किले की देख रेक भार सरकार द्वारा की जाती है पूरा तत्वी विभाग ने यहां आने वाले परियटोकों को सक्त हिदायत दे रखी है कि सूर्यास्त के बाद इस इलाके में कोई भिवेक्ती ना रुके भानगड की कहानी रहसे मैई और बड़ी ही रोचक है 1573 में आमेर की राजा भगवन दास ने भानगड किले का निर्मान करवाया था किला बसावत के 300 सालों बाद तक आबाद रहा सोलवी शताबदी में राजसवाई मान सिंग के छूटे भाई राजा माधो सिंग ने भानगड किले को अपना निवास बना दिया कहते हैं कि भानगड की राजकुमारी रतनावती बहुत खुपसूरत थी उस समय राजकुमारी खुपसूरती की चर्चा पूरे राज्य में थी कई राजों ने रतनावती के लिए विवाह के प्रस्ताव आ रहे थे उसी दोरान वो एक बार किले से अपनी सक्षियों के साथ बाजार में निकली बाजार में वो एक इत्र की दुकान पर पहुंची और इत्र को हाथ मिलेकर उसकी खुशबू सुंग रही थी उसी समय उस दुकान से कुछ दूरी सिंधू सेवडा नाम का व्यक्ति खड़ा होकर राजकुमारी को निहार रहा था सिंख्या उसी राज्य का रहने वाला था और वो काले जादू में महारती भी था कथित रूप से राजकुमारी के रूप को देख तांत्रिक मुहित हो गया और राजकुमारी से प्रेम करने लग गया और राजकुमारी को हासिल करने के लिए सोचने लगा लेकिन रत्नामती ने कभी उसे पलट कर नहीं देखा जिस दुकान से राजकुमारी के लिए इत्र जाता था उसने उस दुकान में जाकर अत्नमती को भेजे जाने वाले इत्र की बोतल पर काला जादू कर उस पर वशी करण मंद का प्रियोग किया अब राजकुमारी को सच्चाई पता चल गई तो उसने इत्र की शीशी पास ही एक पत्थर पर फेक दी इससे शीश तूट गई और इत्र बिखर गया काला जादू होने के कारण पत्थर सिंधु सेवडा के पीछे हो लिया और उसे कुचल डाला सिंधु सेवडा तो मर गया लेकिन मरने से पहले उस तांत्रिक ने श्राप दिया कि इस किले में रहने वाली सभी लोग जल्द ही मर जाएंगे और दोबारा जन नहीं लेंगे उनकी आत्मा इस किले में ही भटकती रहेगी अब किला भारत सरकार की देख रेख में आता है किले के चारों तरफ आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम मौजूद रहती है AASI ने सूर्यास बाद किसी के भी यहां रुकने के लिए प्रतिवन लगा रखा है